दावत खाने जा रही हूँ।
वालेकुम अस्सलाम। लगता है किसी बाहर वाले के फंक्शन में जा रही हो।
नहीं नहीं, मेरे रिलेटिव्स है, उनके वहाँ वलीमा है, वहाँ जा रही हूँ।
ओहो, तो ऐसे कोई दावत खाने जाता है? दावत में जाने के लिए खुद को इतना कवर करके कौन जाता है? हमारे यहाँ तो शादियों में बड़े ही धूमधाम करते हैं और इतने रेडी होते हैं कि सब देखते ही रह जाते हैं। अच्छा, तेरी फैमिली वालों के पास पैसा ही नहीं होगा जो तुझे इतना कवर करके भेजते, ड्रेस का खर्चा ही ना हो।
अरे बहन,
Stop stop, don't call me बहन, सो ओल्ड फैशन। तुम मुझे सिस बुला सकती हो।
या अल्लाह सबको हिदायत दे। ये वेस्टर्न ज़माने ने तो मुसलमानों की आंख बंद कर कर रखी है। और देखो, एक मिनट में तो तुमने मुझे जज भी कर लिया। मेरी फैमिली, उनका पैसा, उनका स्टेटस, क्या ये पर्दे में तुमने सब कुछ देख लिया?
हाँ, सब दिखाई देता है। हाई फाई हो जा, बहुत अच्छा लगेगा और अल्लाह रोजी भी जल्दी दे देंगे। हर फंक्शन में नई नई ड्रेसेस, पार्लर में जाके रेडी होना एंड फिर अपना स्वैग दिखाना।
या अल्लाह सबको तौफीक दे। ये अंग्रेज़ लोग तो चले गए लेकिन अपना पीछा नहीं छोड़ा। क्या तुम जानती हो कि इन सारी फजूल खर्ची में अगर ज़िंदगी गुजार दी तो मरने की बाद की ज़िंदगी में इसका हश्र क्या होगा? क्या तुम इतनी ही दिलचस्पी के साथ अल्लाह का जिक्र करने बैठती हो? हर वक्त की नमाज को उसकी पाबंदी और खुशू व खुजू के साथ अदा करती हो? जितना तुम्हें दुनिया का शौक़ है उससे कहीं ज़्यादा तुम्हें आखिरत का खौफ नहीं है।
मरते मरते अल्लाह से तौबा कर लेंगे। अल्लाह बहुत बड़ा गफूर रहीम है, सबको माफ़ कर देगा और बुढ़ापे में थोड़ी सी इबादत कर लेंगे ताकि अल्लाह हमारी आखिरत भी संवार देंगे।
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। क्या तुम जानती हो कि तुम्हारी मौत कितनी उम्र में होगी? तुम्हारी जैसी औरतों को देखकर तो पूरा मुआशरा भी इसकी पैरवी करने लगता है। आज तो हम फैसला करके ही रहेंगे, वेस्टर्न होना या इस्लामी तरीके पर ज़िंदगी गुजारनी चाहिए।
चलो फिर मैं अपनी दो चार साथियों को जमा करके आती हूँ ताकि तुम्हारी अकल ठिकाने आ जाए।
ठीक है बहन।
अरे सिस बोलो ना।
मैं भी अपने साथियों को बुलाती हूँ और हमारे एक नेक बीबी को बुलाती हूँ।
चलो फिर, ये इस्लामी शरीयत का मामला है, हमें इसे मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जरिए ही हल करवाना पड़ेगा। अपना एडवोकेट लेके ही आ जाना।
अरे बहन, सच्चाई को कोई वकील की ज़रूरत नहीं है। मैं अपने साथ मदरसे में पढ़ी हुई इस्लाम की स्कॉलर को बुलाती हूँ, जिन्होंने मदरसे में इस्लाम की पूरी शरीयत के साथ पढ़ा है और इस्लाम की हकीकत को पहचानते हैं।
जाओ ना मैम, इधर नहीं, मैं उधर हूँ।
So, let us witness a drama on Western culture versus Islamic culture.
જજ.
Now, let us have a look on our, at our Muslim law board scene.
Afra Afra. આવ ચાલુ છે.
अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की पहली अदालत में खुशामदीद। नाजरीन, आज का मुकदमा आम नहीं है, इसका ताल्लुक हम मुसलमानों की ज़िंदगी का है। इस मुकदमे का सामना करने आ रही है हमारी दीनी बहन नसीमा बाजी, जिन पर यह इल्ज़ाम लगाया गया है कि इस्लामिक तौर तरीके पर ज़िंदगी गुजारना ओल्ड फैशन है। बेपर्दगी, फजूल खर्ची, ये सब Western culture की ज़रूरतें हैं। उनकी वकालत करने आ रही है हमारी इस्लामिक स्कॉलर हलीमा बाजी, और दूसरी तरफ हमारी वो सिस्टर जो Western culture की दीवानी है, उनकी वकालत करने आ रही है एडवोकेट शाइस्ता। और साथ ही जूरी में वो इंसान जो लोकल घर वालों के फैसले सुनाते हैं।
जज को।
अटेंशन, जज साहिबा आ रही है, सब खड़े हो जाइए। बैठ जाए सारे।
हेलो जज साहिबा, आज आपका माइंड फ्रेश तो है ना? आज का फैसला मेरे हक में ही करना, क्योंकि मेरे क्लाइंट मिस आतिका की बात ही बड़ी जोरदार है।
अस्सलामुअलैकुम जज साहिबा। अरे ऐसे कैसे फैसला हो गया? काफी टाइम से ये बात पर बहस होती आई है, पर इंशाअल्लाह आज जीत हमारी ही होगी, क्योंकि जीत हमेशा हक की होती है।
Order order, maintain the rule, start the prosecution.
मेरे क्लाइंट का कहना है कि इस मगरिबी तहजीब के साथ साथ सबको भी वेस्टर्न होना चाहिए और इस्लाम के बताए हुए तरीके पर अमल करना लाजिम नहीं है।
एक्सक्यूज मी, क्या अल्लाह की बताई हुई बातों से हटकर हम अमल करेंगे तो कामयाबी होगी?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं होगी।
ओपोजिशन का मानना है कि हमें वक्त के साथ खुद को भी बदल देना चाहिए। हमारी मजहब की बातों को इनकार तो नहीं करते, पर उस पर अमल करना जरूरी भी नहीं समझते।
ऑब्जेक्शन your honour, आज के इस वेस्टर्न ज़माने में हर कोई इतनी मेहनत करता है और इतना स्ट्रगल करता है, वो अपने फैमिली वालों की, बच्चों की हर ख्वाहिश को पूरा कर सकता है और अगर मेहनत करते हैं तो अल्लाह उसे उतने पैसे भी दे देता है। इसको साबित करने के लिए मेरे पास एक गवाह है, जरीना आंटी। मैं उसे विटनेस बॉक्स में बुलाना चाहती हूँ।
Permission granted.
गवाह आ जाइए।
ये है जरीना आंटी, क्या आप अपने दस्तान सुना सकती है?
जी, पाँच साल पहले हमारा घर बहुत गरीबी की हालत में था। हमारे पास खाने तक के पैसे नहीं थे। मैं अल्लाह से बहुत दुआ करती थी। मेहनत शुरू की और देखते ही देखते हाल ही में हमारी बेटी का निकाह बड़े धूमधाम से किया और अल्लाह ने हर ऐशो व आराम की चीज़ें अता कर दी है।
एक्सक्यूज मी, मैं इनके गवाह से सवाल पूछने की इजाजत चाहती हूँ।
Permission granted.
आप मेरे साथ दोहराइए, आप जो कहेंगी सच कहेंगी, सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगी।
जी, आप जो कहेगी सच कहेगी, सच के सिवा कुछ नहीं कहेगी।
ऐसा आप बोलिए।
हाँ, तो ये मैं ही बोली।
ऑर्डर ऑर्डर, कोर्ट की कार्यवाही आगे बढ़ाई जाए।
हाँ तो बताइए, आपके पास इतना पैसा कहाँ से आया?
इसमें कौन सी साइंस लगाने की बात है, बस अल्लाह ने जरिया खोल दिया और ये आ गया।
ये क्या बेहुरमती के सवाल पूछते हो, जैसे कि मेरी क्लाइंट ने कहीं से पैसे चोरी किए हो।
एक्सक्यूज मी, क्या मैं आपको चोर नजर आ रही हूँ?
नहीं नहीं, मैं तो बस क्लियर करवाना चाहती थी। और जज साहिबा, मैं चाहती हूँ कि मेरे सवालों के बीच में मेरी काबिल लॉयर ना बोले तो बेहतर होगा।
जी शाइस्ता जी, अब आप बीच में मत बोलिएगा।
यस मिस जरीना, तो आप बताइए पैसे किस तरीके से आए? उसके लिए हलाल रास्ता चुना था या हराम तरीका? और आपकी बेटी के निकाह के लिए उतने पैसे काफी थे या और भी कुछ करना पड़ा?
पहले आप मुझे ये बताइए, आपको उर्दू समझ आती है?
जी बिल्कुल समझ आती है।
तो मैंने भी उर्दू में जवाब दिया कि बस अल्लाह ने जरिया खोल दिया।
फिर भी जरा तफसील और वजाहत के साथ बताइए।
जी, वो अल्लाह ने रास्ता बताया, हम उस पर चलते गए।
तो अभी आपकी बेटी का निकाह हो गया तो अभी आप पर कोई परेशानी का सवाल तो नहीं होगा ना?
ऑब्जेक्शन योर ऑनर, आप मेरी क्लाइंट को इस तरीके के सवाल करके खींच नहीं सकती हो।
अरे मैंने कहाँ खींचा है, मैंने तो उसको पकड़ा तक नहीं है। वो खुद ही ऐसे कुएं में खींचती चली जा रही है कि शायद ही कई साल बाद या पूरी जिंदगी गुजर जाएगी पर निकल नहीं सकेगी।
आप बिल्कुल सच कह रही हो, हम जिस रास्ते पर चले वो हलाल नहीं था, पर इस दुनिया के साथ साथ हमको भी वेस्टर्न होने का दिखावा करना पड़ा ताकि मेरे बच्चे का अच्छे घराने में निकाह हो जाए। लेकिन फिर हम पर इतना बोझ गिरा कि आज इस बोझ के तले ज़मीन में धंसते चले जा रहे हैं। शायद पहले से भी बुरी हालत होने वाली है।
जज़ाकल्लाह खैर, आप बैठ जाइए प्लीज।
शादी हो तो फिल्म स्टार जैसी। अल्लाह ने हमें एंजॉय करने से मना नहीं किया और हम किसी को भी फोर्स नहीं कर सकते। आप शादी ऐसी करो या वैसी, जैसी जिसकी हैसियत वैसी उनकी शादियाँ।
ऑब्जेक्शन योर ऑनर, ओपोजिशन का मानना है कि शादी का मामला हो तो अच्छे नए नए ड्रेसेस पहनना, पार्लर में जाके रेडी होना और खुलेआम घूमना, बेपर्दगी करना, ये बड़े ही फख्र की बात है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है।
ऑब्जेक्शन योर ऑनर, बेपर्दगी कैसी? अल्लाह ने हमें पर्दे का हुक्म दिया है तो मर्दों को भी आंखों के पर्दे का हुक्म है। तब तमाम मर्दों से कह दीजिए कि वो अपनी नज़र झुका कर रहे तो बेपर्दगी नहीं होगी।
ऑब्जेक्शन योर ऑनर, क्या हम दुनिया के सारे मर्दों को ये कहते फिरे कि अपनी नजरें नीचे रखो? और बेपर्दगी तो वो भी है कि औरत की नजर भी किसी गैर महरम पर नहीं पड़नी चाहिए।
अब ये नया नुस्खा लेके कहाँ आ गई, आई बड़ी पर्दे वाली।
एक्सक्यूज मी, मेरी बात को प्रूफ करने के लिए मेरे साथ है हमारे मदरसे के आलिमा फजीला आपा। मैं उन्हें विटनेस बॉक्स में बुलाने की इजाजत चाहती हूँ।
Permission granted.
गवाह फजीला आपा, अब आ जाओ।
जी फजीला आपा, क्या आप हमें पर्दे के बारे में कुरान की वजाहत और तफसीर के साथ बता सकती हैं?
कुरान में अल्लाह ताला सूरह निसा में फरमाते हैं, वक़र्न फ़ी बुयूतिकुन्न, और ए ईमान वाली औरतों, तुम अपने घरों में करार से रहो। दीनी बहनों, असल पर्दा तो घर की चार दीवारी है, जिसको हिजाब बिल बैत कहा जाता है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, वला तबर्रुजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, और पहली जाहिलियत की तरह पला पराए मर्दों को अपना बनाव सिंगार यानी मेकअप दिखलाती मत फिरो। यानी पहली जाहिलियत मतलब के इस्लाम के आने से पहले की औरतों की तरह खुल्लम खुल्ला ज़ेब वज़ीनत और बनाव सिंगार करके मर्दों के सामने घर से बाहर मत निकलो। तुम्हारा बनाव सिंगार, तुम्हारा मेकअप, बदन की बनावट किसी के सामने जाहिर नहीं होनी चाहिए। मुसलमानों ने इंडिया में ज़माने की जाहिलियत के रिवाज को मखदूम कर दिया, जैसा कि बेटियों को जिंदा दफन करना, बेवा को अपने शौहर के साथ में ही मर जाना वगैरह वगैरह। इस्लाम अमन का मज़हब है, बुराइयों को मिटाता है और सच्चाई जाहिर करता है।
ये तो ठीक है, पर कहाँ ऐसा फरमाया है कि औरत की भी नज़र किसी गैर महरम मर्द पर नहीं पड़नी चाहिए? क्या इसका कोई पक्का सबूत है आपके पास?
मेरे पास उसके लिए सबूत तो नहीं है, लेकिन
सबूत नहीं है? कहाँ है इस केस की फाइल? फाइल लेके आओ।
फाइल आ जाएगी, आप आगे देखिए, लोग आगे हैं, पीछे नहीं।
जज साहिबा मेरी बात तो सुनिए।
आप रुकिए, फाइल कहाँ है?
जी वो फाइल जल गई।
ऐसे कैसे जल गई?
वो ठंडी ज्यादा थी तो आग लगाने में जल गई।
केस आगे बढ़ाया जाए।
जी उसके लिए मेरे पास सबूत तो नहीं है, पर गवाह है। मैं मेरी दोस्त आयशा को विटनेस बॉक्स में बुलाने की इजाजत चाहती हूँ।
गवाह बुलाओ।
ए हुर,
ये क्या था?
गवाह बुला रही हूँ।
गवाह बुला रहे हो या जानवर?
तो कैसे बुलाते हैं?
इंसानों की तरह हाजिर हो करके बुलाते हैं।
वैसे मुझसे नहीं बुलाया जाता। अरे तुम आओ जल्दी कटघरे में।
गवाह तुम वहीं रहो, हिलना नहीं, जैसे कहा वैसे बुलाओ।
अरे यार गवाह हाजिर हो।
सो अरे गवाह आ जाओ, अब सोई हो क्या बैठी हुई?
नहीं जज साहिबा।
जी आयशा, आप हमें औरत के पर्दे के बारे में बता सकती हैं?
औरतों की नज़र को नीचे रखने के बारे में तिरमिज़ी सिर्फ 2778 में फरमाया है। इसका तर्जुमा उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थी और हज़रत मैमुना रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी मौजूद थी। उसके दौरान हम दोनों आपके पास बैठी हुई थी। हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मकतूम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आए और आपके पास पहुंच गए। यह उस वक्त की बात है जब मैं पर्दे का हुक्म दिया जा चुका था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम दोनों इनसे पर्दा करो। मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, क्या वो अंधे नहीं हैं? ना वो हमें देख सकते हैं और ना वो हमें पहचान सकते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम दोनों भी इनसे पर्दा करो। मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, क्या वो अंधे नहीं हैं? तो रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम दोनों भी अंधी हो? क्या तुम दोनों उन्हें देख सकती नहीं हो? इसी तरह कुरान करीम में भी इरशाद है, वक़ुल लिल-मुमिनाति यग़ज़ुज़्ना मिन अबसारहन। तर्जुमा और ए नबी, तुम ईमान वाली औरतों को कहो कि अपनी नज़र नीची रखा करें।
जी वो तो ठीक है, लेकिन अगर कोई फंक्शन है उसमें तो हम रेडी हो सकते हैं ना, और फिर उसमें लेडीज़ और जेंट्स दोनों के लिए अलग अलग इंतज़ाम करें ताकि हम लेडीज़ बहुत अच्छे से खुल्लाम खुल रेडी हो सकती है।
माना कि लेडीज और जेंट्स के अलग अलग इंतजामात होते हैं, पर उस फंक्शन में जाने के रास्ते में तो हम बेपर्दगी में ही होगी ना, जो इस्लाम का तरीका नहीं है।
अच्छा चलो, बाहर वालों के फंक्शन में से नहीं जा सकते, लेकिन घर के फंक्शन में तो हो सकता है ना। इसको साबित करने के लिए मेरे पास एक गवाह मौजूद है, मैं उसे विटनेस बॉक्स में बुलाना चाहती हूँ।
Permission granted.
गवाह आ जाइए।
ये है मिस ज़ारा, जो बहुत ही हाई प्रोफाइल खानदान की बेटी है। आप इन्हीं से पूछ लीजिए इनकी घर की शादियाँ कैसे होती है।
मेरे दो कजिन भाई हैं, दोनों भी हाफिज़ कुरान है, लेकिन जब शादी का माहौल होता है तो घर की तमाम लेडीज़ के ड्रेस आप देखते ही रह जाएंगे। माशाअल्लाह, अल्लाह किसी की नज़र ना लगाए। और फंक्शन तो इतने होते हैं कि एक वीक भी कम पड़ जाता है।
ऑब्जेक्शन ऑनर, निकाह को इतनी सादगी के साथ इख्तियार करो कि हर छोटे बड़े को उसमें आने में आसानी हो। उसके लिए मैं फातिमा आपी को बुलाना चाहती हूँ। माशाअल्लाह, वो भी हाई प्रोफाइल से बिलोंग करती है।
Permission granted.
गवाह आ जाइए।
क्या आप बता सकती है आपकी फैमिली के बारे में, उनकी सादगी के बारे में?
अल्हम्दुलिल्लाह, हमें भी अल्लाह ने दुनिया की तमाम नेमतों से नवाजा है और माशाअल्लाह हमारा ख़ानदान बहुत ही दीनदार है। जब भी कोई शादी का माहौल होता है तो बड़ी ही सादगी के साथ सभी औरतें अच्छे अच्छे कपड़े पहनती है और बड़ी ही नेक बीवियाँ लगती है। और पर्दे के साथ इतने मामूली से फंक्शन होते हैं कि दो दिन पहले भी पड़ोसियों को पता नहीं होता है कि इनके घर कोई निकाह भी है।
मेरी क्लाइंट आपसे कुछ कहना चाहती है, विटनेस बॉक्स में बुला सकती हूँ उन्हें।
Permission granted.
गवाह आ जाइए।
ये है मिस आतिका, जिन्होंने नसीमा बाजी पर इल्ज़ाम लगाया था और अब ये कुछ कहना चाहती है। जी मिस आतिका, आप क्या कहना चाहती हो?
क्या अगर हमारे पास इतने पैसे हैं तो क्या हम डिज़ाइनर हाई प्रोफाइल कपड़े नहीं पहन सकते? और कहीं बाहर जाना हो या निकाह में जाना हो तो हम तो पर्दे में ही होते हैं, लेकिन अगर अल्लाह ने हमें इतना पैसा दिया है तो हम उससे हमारे लिए नहीं तो और किसके लिए खर्च करेंगे?
इसका जवाब देने के लिए मैं नसीमा बाजी को विटनेस बॉक्स में बुलाना चाहती हूँ।
Permission granted.
गवाह आ जाइए।
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अज़मन निकाहि बरकतन ऐसरूहु माऊना। तर्जमा, सबसे अजीम निकाह वो है जिसमें कम खर्च हो और सादगी के साथ हो। बजाय अपनी बेटी और दामाद को फजूल की चीज़ें देने से, मेहमानों को दावत देने से, सजावटों का दिखलावा करने से बेहतर तो ये है कि हम यही पैसों को सही जगह खर्च करें।
जज साहिबा, हमारे हलीमा बाजी ने इतनी सारी वजाहत और ऐसे प्रूफ से हमको ये बात बता दी, तो इंशाअल्लाह हम भी उस पर अमल कर कर हमारी ज़िंदगी को बेहतरीन और दीनी बनाएंगे।
माशाअल्लाह हलीमा बाजी, अब आप दीनी एडवोकेट हो और मैं आपकी तमाम गवाहों को कहना चाहती हूँ कि इसी तरह हमेशा सबकी इस्लाह कराते रहना। अल्लाह हम सबको दीन और दुनिया की बेहतरीन इल्म से नवाजे और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।
आमीन।